भार्ती, अरी भार्ती सुनना, बड़ी सुन्दर है क्लिप से, हाँ समझ गई, तुने मेरा गौत फायदा उठा लिया, पुछ नहीं मिलने वाला, यार मैं मेरी वो ब्लैक बोरिंग क्लिप्स लगा लगा कि ना बोर हो गई, यह तो जारा या फिर H&M जैसे हैर क्लिप लग र यार ऐसे थोड़ी होता है, तु मेरी अभी भी दोस्ता है, मैं तुझे सारी रद्वी क्लिप्स को अच्छा करना सिखाऊंगी, देखा, दोस्ती-दोस्ती काम आता है, अब आप भी हमारे काम आजाओ, एक लाक लाइक करके तो अब हम बनाते हैं कलरफुल क्रिस्टल क्लिप्स, बस लेने आपको कोई भी कवड क्लिप और ये क्रिस्टल्स तो आपको किसी भी स्टेशनरी शॉप पे मिल जाएंगी, और क्रिस्टल को पेस्ट करने के लिए, मैंने यूजज किया है, ये प्लकर, बस क्लिप पर फैव स्क्रिस्टन क्लिप सार। इस यूनिकॉन एरफिछास के लिए हमें चाहिए ग्लीटर शींट फोम शीट और आटिफिज़ फलाइर सक्थे फ्लोग कार बें आ प्लग प्ल्ग शीट पर उनिकॉन शेप की हल्प से मैंने इसकी आई स्ट्रो कर दी और इसकी आउटलाइन कर दी ताकि यह और सुन्दर लगे अब क्लिप के उपर फैविक को लगाएं और यूनिकॉन के बैक साइड पर पेस्ट कर दें और बन गई हमारी यूनिकॉन हैर क्लिप अब बनाते हैं ब्लैक इन वाइट पॉल क्लिप बस लेना है ब्लैक इन वाइट मूती और रिबन क्लिप को रिबन से कवर करें जैसे हमने वाइट मूती लगाए थे ना बस सेम उसी तरीके से एक ब्लैक और एक वाइट मूती लगा कर इसे भी कवर कर लें लो हमारी black and white ball clip भी बन गई तो चलिए अब बनाते हम ice cream clip सबसे पहले clip को अपने मनपतन ribbon से cover कर लें अब बस glitter sheet लें और इसे cone shape में cut कर लें अब इसे clip पर paste कर दें और last में हम इसमें लगा देंगे pom pom लो बन गई हमारी ice cream clip इस rainbow inspired hair clip को बनाने के लिए हमें चाहिए कुछ foam sheet और glitter sheet अपनी मन पसंद sheets को पतली पतली strips में cut करें अब बस clip लें और strips को फैविकोल की help से clip के उबर paste कर दें और अब मैंने glitter sheet पे एक flower cut किया और इसे clip के top पर paste कर दिया लो बन गई हमारी rainbow inspired hair clip इस सुन्दर से unicorn clip को बनाने के लिए हमें चाहिए आपकी कोई भी पुरानी hair clip पूम शीट और glitter sheet और फैविकोल सबसे पहले फोम शीट पर leaf shape ड्रॉ करें और उसको cut कर लें और same shape थोड़े छोटे size में cut कर लें glitter sheet से और इनके साथ ही मैंने unicorn को horn और एक bow भी cut कर लिया तो सारी shapes तो cut हो गई तो चलिए अब इनको paste करते हैं अब बस जैसे मैं paste कर रही हूँ वैसी आप भी करते जाएं और आखिर में मैंने bow के ओपर ये rectangle shape paste कर दिया ताकि ये और सुन्दर लगे तो चलिए अब इसके back side पर clip paste करते हैं बस clip पर glue लगाएं और इसको paste कर दें और हाँ clip आपको open करके paste करना है clip paste करने के बाद आप इसे कम से कम एक दिन के लिए सूखने के लिए जरूर छोड़ दें ताकि ये अच्छे से paste हो जाए और जब आप इसे carry करोगे तो ये निकलेगी भी नहीं अब market में pastel color की hair clips तो मिलती ही नहीं है तो क्यों न हम अपनी फुराने hair clips को पेस्टल कलर में convert कर लें बस लेना है आपको अपने मन पसंद पेस्टल कलर के ribbons तो चलिए अब ribbon को hair clip पर लगाते हैं अरे रुको भाई ribbon लगाने से पहले इसको जला जरूर लेना ताकि इसके धागे न निकले अब बस clip को open करके इस पर फैविको लगाएं और इस तरीके से ribbon को लपेटते जाएं और हाँ ribbon आपको सिफ उपर वाले एरिया में लगाना है और end में आप इसे सूई धागे से अच्छी तरीके से सिक्योर कर लेता कि जब भी आप इसे लगाए तो ये खुले ना देखा कितनी जल्दी हमारी नॉर्मल क्लिप कितनी कलरफुल बन गई आजकर पर्ड हैर क्लिप कितनी चल रही है तो क्यों ना हम भी बनाएं तो चली बनाते हैं बस लेना आपको ribbon और वाइट मोती क्लिप को ribbon से cover कर लें अब सुई धागी की help से एक के करके मोती इसमें पिरोते जाएं यहाँ पर मैं glue gun भी यूज़ कर सकती थी पर मैंने हैं पर सुई धागी का यूज़ किया क्योंकि अगर आप glue gun से मोतीया पेस्ट करते तो जब आप इसे लगाते ना तो सारे मोती निकल जाते और अगर आप सुई धागी की help से मोतीया पिरोगे ना तो यह तो सालो साल तक चलेंगी अब हम इतनी महनत कर रहें तो एक क्लिप सालो साल तो लगाएं गई ना लो बाते करते करते हमारी hair clip भी बन गई हमने इतनी सारी क्लिप्स बनाई तो हम अपनी bobby pin को कैसे भूल सकते हैं तो चलिए इसे भी डेकॉर कर लें बस जोरत पड़ेगी हमें ribbon और मोतियों की बस bobby pin के उपर वाले हिस्से को ribbon से cover कर लें और बस इसने भी सुई धागे की help से एक एक करके मोतिया लगा दें सेंटर में मैंने एक बड़े मोति का यूज किया ताकि ये थोड़ा अलग सा look दे लो हमने अपनी bobby pin को भी डेकॉर कर दिया तो अब इंतजार मत करना अपनी boring clip को ऐसी सुंदर बना लेना और भी तो दीन देली पास clips वो भी देना हां बहुत सारी है सबच रही हो कि college में जाकर बेच लूने क्या तो नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं मैं तो कहते कि हमारे friends ने एक लाइक कर दिया है और चैनल को सब्सक्राब भी कर दिया है चला हम इसी बाद में मुझे पाटी देने चला